जय माता दी। साथियों, आज एक और बहुत ही सुंदर फूल की बात करते हैं, जो ornamental के साथ साथ औषधीय गुणों से भरपूर है। गेंदा। गेंदा आशा, सौभाग्य और सकारात्मक ऊर्जा का प्रतीक है। यह Mexico का मूल निवासी है और वहाँ 2000 साल से उगाया बताया जाता है, लेकिन आज सारे संसार में प्रसिद्ध है और भारत में ये 16वीं शताब्दी में यूरोपियन व्यापारियों द्वारा लाया गया। गेंदे का फूल ज़्यादातर संतरी, पीला, मरून और लेमन कलर्स में मिलता है। गेंदा हर तरह की मिट्टी में लग जाता है। वैसे इसे धूप और वेल ड्रेन्ड मिट्टी ही पसंद है। गेंदे को बीज से लगाया जाता है और अगर गेंदे के पौधे की बुशी लुक चाहिए तो इसकी शुरू में ही पिंचिंग की जा सकती है। गेंदे का पौधा कुछ कीटों का भोजन है और Butterfly gardening में गेंदे के फूल ही लगाए जाते हैं, लेकिन इसकी तीखी गंध ऐसी होती है जिससे मच्छर भी दूर हो जाते हैं। ये प्राकृतिक रूप से कीटनाशक है। कीटनाशक होने के कारण गेंदे को अन्य पौधों के साथ लगाया जाता है ताकि उनकी भी रक्षा हो सके। गेंदे के फूल खाने योग्य होते हैं और इसकी फूल और पत्तियां आयुर्वेदिक चिकित्सा में दवाइयां बनाने के काम आती हैं। इसका एसेंशियल ऑयल परफ्यूम्स में और खाने में इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि उसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं। Mexico में तो सर्पदंश के इलाज में भी इस पौधे का प्रयोग होता है। गेंदे की पत्तियां सुखाकर कुछ देशों में मसाले के रूप में इस्तेमाल की जाती हैं। इसकी चाय गुणकारी बताई जाती है। गेंदे से नेचुरल रंग निकाला जाता है, नेचुरल डाई बनती है इसकी, जो कपड़े रंगने में भी और खाने की वस्तुएं रंगने में भी काम आती हैं। इसके फूलों की पत्तियां सलाद में भी इस्तेमाल की जाती हैं।
भारत में कोई त्योहार, कोई शुभ कार्य, कोई पूजा गेंदे के फूल के बिना हो ही नहीं सकती। यहाँ शुभ अवसरों पर तोरण बनाने में, प्रवेश द्वार के सजाने में यह फूल काम आता है। मंदिरों की सजावट, मूर्तियों की मालाएँ गेंदे से बनती हैं। और हमारे मुख्य त्योहारों में जैसे दशहरा, दिवाली, शिवरात्रि में तो गेंदे की मालाएँ ही सजावट का काम करती हैं। इसीलिए भारत में अब काफ़ी क्षेत्रों में गेंदे का उत्पादन किया जाता है। गणेश जी की पूजा में, भगवान विष्णु और Lakshmi ji की पूजा में और शिव जी की पूजा में गेंदे के फूल का विशेष महत्व है। साथियों, प्रकृति की ऐसी ही सुंदर बातें जानने के लिए please like, share and subscribe this channel. जय माता दी।